स्वागत है आप सभी का Step Up Academy में Geetanjali Andheriya के साथ। जब हम नौवीं पार करके दसवीं की तरफ आ जाते हैं, क्या होता है मन में? ये डर कि हम दसवीं में, ना ना, डर की तो जरूरत ही नहीं है ना। जब हम पढ़ाई करते हैं तो डरना कैसा है ना। यदि ये विश्वास है कि हम पढ़ रहे हैं, हम पढ़ लेंगे और हमें पढ़ना है, ये हमारा शौक है, ये हमारा कर्तव्य भी है और हमारा अधिकार तो है ही पढ़ना। तो जब ये तीनों बातें मिल जाती हैं तो फिर डर काहे का, है ना। तो कोई डर नहीं। तो मैं दसवीं में आपको दसवीं के विद्यार्थियों से बात करी, कोई डराने नहीं आई हूँ, बस ये कहने आई हूँ कि आपने अपनी किताबों को देखा होगा, नाइन्थ में क्या पढ़ा, क्या टेंथ में वो सब है, क्या उससे कुछ रिलेट करेगा, क्या बाकी नाइन्थ हमारा बेस था और वैसे ही कुछ चीज़ें आएंगी जो नाइन्थ में हमने इतने अच्छे से तैयारी की तो टेंथ में हमें आसान लगेंगी। हाँ बिल्कुल। मैं बात कर रही हूँ Sanskrit की। Sanskrit में grammar तो देखिए कहीं कहीं कुछ भी नहीं होता है, एक सी ही चलती चली जाती है, लेकिन कई बार देखिए, कई बार नहीं, किताबें तो हमेशा बदलती हैं। तो आपने जो नाइन्थ में पढ़ा शेमुषी का प्रथम भाग, तो टेंथ में आप उसका दूसरा भाग भी पढ़ेंगे। पाठ बदलेंगे, कहानियां बदलेंगी, पात्र बदलेंगे, पर grammar नहीं बदलेगी। वही प्रत्यय भी हैं और आपकी संधियां भी हैं, समास भी हैं, तो ये सब तो पुराना है, लेकिन पाठ भी तो मज़ेदार होने चाहिए, तो बिल्कुल मज़ेदार हैं। तो उसके लिए किताब से भी तो हमें आपस में किताब को देखना पड़ेगा, उससे मिलना जुलना पड़ेगा, उसके पाठों के बारे में जानना पड़ेगा, तो मज़ा कितना अच्छा आएगा। जहाँ थकान हो जाती है हमें पढ़ते पढ़ते मैथ्स और साइंस, वहाँ हम हिंदी और Sanskrit से ही तो अपना मन प्रसन्न कर लेते हैं। तो हिंदी पसंद करने वाले हिंदी से कर लेते हैं, और जिनको Sanskrit पसंद है, पढ़ना अच्छा लगता है, grammar अच्छा, अच्छी लगती है, उसको सॉल्व करना अच्छा लगता है, तो उन्हीं Sanskrit प्रेमियों से मैं बात कर रही हूँ कि आपको चलिए मिलाते हैं हम आप, आपको आपकी ही किताब शेमुषी से। नाइन्थ में तो आप मिल ही चुके थे और उसका दूसरा भाग से भी आप मिल लीजिए। तो Sanskrit Shemushi का ये Overview है, सारे पाठों की जानकारी यहाँ पर मिलेगी, थोड़ी थोड़ी मिलेगी, क्योंकि पूर्ण जानकारी के लिए तो आपको पाठ पूरा पूरा मेरे साथ पढ़ना पड़ेगा। तो देखिएगा, ये हमारी किताब है शेमुषी द्वितीय भागा दसम वर्गाय Sanskrit पाठ्य पुस्तकम, क्योंकि प्रथम भाग तो आप नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। सबसे पहले हम मिलते हैं प्रथमा पाठा से, और प्रथमा पाठा है हमारा शुचि पर्यावरणम। शुचि अर्थात होता है शुद्ध और पर्यावरण। अगर आपको समझ में आ रहा होगा पाठ के नाम से शुद्ध पर्यावरण की बात की जा रही है, मतलब कहाँ से अशुद्धि बढ़ जाती है, पर्यावरण कहाँ बेकार हो जाता है, किस कारण से आज पर्यावरण में इतना प्रदूषण फैला हुआ है। अभी तक हम अंग्रेजी और हिंदी के माध्यम से पढ़ते चले आ रहे थे, पर Sanskrit भी यही कहती है कि पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है, और ये कहेगी अपनी भाषा में। तो आप समझ सकते हैं कि पर्यावरण प्रदूषण को लेकर जिन शब्दों का इस्तेमाल आप हिंदी में करते आए हैं, अंग्रेजी में करते आए हैं, वो आप Sanskrit में भी कर सकते हैं।
इसीलिए तो कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों से कहा गया है इसमें कि जी हाँ, हम Sanskrit में भी अपने पर्यावरण के बारे में बात कर सकते हैं। तो यहाँ पर शुद्ध पर्यावरण बनाने की बात की गई है। कैसे गाड़ियाँ धुआं फेंकती हुई निकलती हैं, कैसे हमें दिन रात ये पर्यावरण जो प्रदूषित हो रहा है, हम ही प्रदूषित कर रहे हैं और हम ही उसमें निगलते चले जा रहे हैं, वो हमें निगलता चला जा रहा है, हम उसमें ही आज व्यक्ति का जीवन दूभर हो गया है और जिसे लगता है कि कोई अच्छी ऐसी शीतल हवा में, स्वच्छ हवा में हम जाएं, गांव की तरफ जाएं, ये सारा वर्णन हम शुचि पर्यावरण में पढ़ेंगे। क्योंकि यहाँ हरे भरे पेड़ भी दिख रहे हैं हमें और हरे भरे इसमें एक ग्लोब भी दिख रहा है, मतलब पर्यावरण को सुरक्षित करने की बात की गई है पाठ में। पढ़ेंगे हम इसे, ये कविता के तौर पर है। द्वितीय पाठ है बुद्धिर बलवती सदा। बुद्धि ही बलवान होती है हमेशा, इस बात को आप मानते हैं। बुद्धिमान बलवान से अधिक श्रेष्ठ होता है। अगर आपके अंदर इतनी बुद्धि है कि आप किसी बलवान को भी चकमा दे के अपना काम कर सकते हैं तो आप श्रेष्ठ हैं, क्योंकि बलवान तो अपने बल पर ही घमंड दिखाता है, पर बुद्धिमान के अंदर वो सारे तत्व ज्ञान उपाय होते हैं कि वो बलवान को लड़ाई और झगड़े और कुश्ती से नहीं हरा सकता, वो अपने दिमाग से उसको हरा देगा। तो बुद्धि हमेशा ही श्रेष्ठ होती है। तो यहाँ बुद्धिर बलवती सदा, बुद्धि ही बलवान होती है। और जैसा कि यहाँ दिखाया गया है चित्र में, आप देख पा रहे हैं कि हमारा मस्तिष्क जो है वही बलवान है। तो इसमें जो कहानी है, <clears throat> एक बाघ को एक औरत ने अपनी बुद्धि से अपनी जान, एक बाघ से अपनी जान बचा ली थी, अपने पुत्रों की जान बचा ली थी। इस तरीके से उसने उपाय सुझाए थे कि बाघ डर गया था और उस औरत के सामने ही नहीं आ रहा था। आप समझ पा रहे हैं ये कहानी? देखिए कहानी ऐसी ही होती है क्योंकि उनसे हमें शिक्षा मिलती है। तो बाघ, औरत से बाघ कैसे डरा, सोच रहे होंगे ना? हाँ, तो सोचते रहिए, क्योंकि ये सोचना कब आपका बंद होगा, कब जिज्ञासा जिज्ञासा आपकी समाप्त होगी, जिस दिन मेरे साथ ये पाठ आप पूरा पढ़ेंगे। पाठ पढ़ने के साथ साथ आपको पता है, मैं आपको जो मध्य में आने वाले जितने भी grammar के भाग हैं, जो भी शब्द है, किसमें संधि है, किसमें समास है, किसमें उपसर्ग है, किसमें प्रत्यय है, किसमें विभक्ति है, किसमें लकार है, ये सब कुछ आपको पाठ के साथ साथ बताया जाएगा। पाठ में बता दिया जाएगा तो फिर तो आप अभ्यास यूं चुटकियों में हल करेंगे। अगले पाठ की तरफ चलते हैं। अगला पाठ क्या आप पढ़ेंगे? शिशु लालनम। ये यहाँ पर ये पाठ है शिशु लालनम वाला, मतलब यहाँ पुत्र के, शिशु के लिए प्रेम। ये रामचंद्र जी लवकुश के बारे में ये मतलब पूरा पाठ है कि कैसे लवकुश, आपने वो दृश्य यदि आपको कहीं आपने देखा हो और सुना है कि जब लव और कुश राम की सभा में आके रामायण को गा के सुनाते, जो वाल्मीकि जी ने उन्हें सिखाई थी। ये वहीं का एक दृश्य है, वहीं की छोटी सी घटना ली गई, वो पूरी रामायण तो नहीं है, पर जब उन्होंने सभा में प्रवेश किया था तो कैसे राम उन पर मोहित हुए थे, लालायित हुए थे। कहीं ना कहीं उन्हें लग रहा था कि ये, और लोगों ने कहा भी कि ये आपका रूप इनके रूप से मिलता है। ये कुछ कुछ ऐसी घटनाएं हैं जहां राम को कुछ ऐसा स्मरण भी हुआ था कि क्या ये मेरे पुत्र हैं। तो ये पूरा यहाँ पर शिशु लालनम में आप देखेंगे।
चतुर्थ पाठा है जननी तुल्य वत्सला। जननी जो है वो वत्सल मतलब प्रेम से पूर्ण होती है और जननी तुल्य वत्सला ये माता, चाहे वो माता मनुष्य के रूप में हो और चाहे वो पक्षियों या जानवरों में हो या पशुओं में हो, माता का हृदय माता का ही हृदय होता है। वो अपने बच्चे को किसी भी रूप में देखती है, अच्छे रूप में देखती है, प्रसन्न होती है, दुखी रूप में देखती है तो वो दुखी होती है, चाहे और उसके बच्चे हजारों ही क्यों ना हो। ऐसी कुछ बात यहाँ पर एक गाय और जो परेशान बैल है उसके मध्य में जो ममत्व है, जो स्नेह है, उसके बारे में यहाँ पर जननी तुल्य वत्सला में चर्चा की गई है। अगला पाठ है पंचमा पाठ, आप पढ़ेंगे सुभाषितानी। सुभाषितानी अर्थात सुंदर वचन, और सुंदर वचन हमेशा हमें शिक्षाएं देते हैं, हमें अच्छे वचन बोलने की प्रेरणा देते हैं। कहाँ से हमें बुरे वचनों को ग्रहण नहीं करना है, क्या लाभ होगा, क्या हानि होगी, सब कुछ हम सुभाषित में पढ़ेंगे। और ये आप तो कक्षा छठवीं से सुभाषित पढ़ते ही आ रहे हैं, अलग अलग प्रकार कितने श्लोकों को आपने पढ़ लिया। षष्ठा पाठा है सौहार्द प्रकृति है शोभा। सौहार्द मतलब जो उदारता होती है, जो मेल होता है, जो आपस में एक दूसरे का हम सपोर्ट करते हैं, वही प्रकृति की शोभा होती है। ये बहुत ही रोचक कहानी है कि इसमें जानवर मिलके ये कहते हैं कि हम राजा बनेंगे, हम राजा बनेंगे, और किस तरीके से प्रकृति माँ आती है और कहती हैं कि यदि मित्रता से आप रहते हैं तो यही हमारी प्रकृति की शोभा होती है। तो ये सारी बातें आपको कहानी के तौर पर बहुत ही संवादात्मक पाठ है ये। सप्तमा पाठ है विचित्र साक्षी। जैसा कि आपको ये तराजू दिख रही है तो आप समझ पा रहे होंगे साक्षी अर्थात प्रमाण, तो विचित्र प्रकार का प्रमाण। जब किसी गुनहगार को पकड़ा जाता है तो आपने देखा है कि वहाँ जो पुलिस है या वकील है, मतलब कई प्रकार के सबूत लाता है, उनको इकट्ठा करने के लिए कई प्रकार के उनको नाटक करने पड़ते हैं। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पर विचित्र साक्षी जो है, विचित्र प्रकार का साक्ष्य प्रमाण सबूत आता है, जो आप पाठ में देखेंगे। अगला पाठ आप पढ़ेंगे अष्टमः पाठा सूक्तया। जैसे आपने सुभाषित पढ़ा सुंदर वचन, सूक्तिया का अर्थ होता है सुंदर उक्ति, वो भी सुंदर वचन में ही आते हैं। तो सूक्तियां भी कुछ ऐसे ही जहाँ सुंदर वचनों का भंडार है, जहाँ से हम बहुत कुछ ग्रहण करने वाले हैं। अगला नौवां पाठ आप पढ़ेंगे भूकंप विभीषिका। तो यहाँ पर आप नाम से ही समझ गए होंगे कि किस प्रकार की घटनाएं होती हैं। जब इस ऐसा पाठ हम पढ़ेंगे या भूकंप की जब बात की गई तो कैसी कैसी घटनाएं, क्या दृश्य, ये सब कुछ हम पाठ में देखने वाले हैं। अगला दसवां पाठ हम पढ़ेंगे अन्योक्तियां, कुछ अन्य उक्तियां, कुछ अन्य बातें जो अब पाठ के अंत में, क्योंकि हमने सूक्तियां देख ली है, सुभाषित देख लिया, अन्य उक्तियां भी है, तो यहाँ पर और कुछ बातें भी यहाँ पर बताई गई हैं जो अन्य उक्ता पाठ में हम देखेंगे। इस तरह से आप दस पाठ पढ़ेंगे।
बारह पाठ आपकी किताब में रह गए अब, लेकिन आपकी जो अपडेटेड जो आपकी बुक आपके सामने है उसमें दस पाठ ही हैं। तो दस पाठ आपको पढ़ना है शेमुषी में से। और इसी पाठ में अब यहाँ पर कोई गद्य और पद्य खंड नहीं होता, सब यहाँ मिक्स होता है। दस पाठ आप पढ़ेंगे, दसों के अंदर की आप व्याकरण पढ़ेंगे। व्याकरण से संबंधित भी आपने देखा होगा कि आपके पास चित्रपत्र संवाद वाली एक किताब होगी, एक व्याकरण वाली किताब होगी। तो या अगर ऐसा है तो हम चित्रपत्र संवाद भी उतने ही रोचक तरीके से करवाएंगे और किस तरीके से आप पढ़ेंगे, किस तरीके से उनको हल करना, ये सब बताया जाएगा। पाठों की grammar पाठों के साथ ही पूर्ण होगी और साथ ही पाठों के अभ्यास भी छोड़े नहीं जाएंगे। हर एक अभ्यास आपको समझाते हुए हल करवाया जाएगा। तो Sanskrit की चिंता तो आप करना छोड़ दीजिए कि Sanskrit हम लिए हैं, Sanskrit हमको पढ़ना है, क्या हम कर पाएंगे? जी हाँ, आप कर पाएंगे। अस्सी में से अस्सी, अस्सी में से अस्सी आप बिल्कुल ला पाएंगे। तो इसके लिए कैसे ला पाएंगे, कैसे अभ्यास करेंगे, कैसे grammar हमारी सरल होगी, तो उसके लिए तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए Step Up Academy के साथ, क्योंकि सरलतम से सरलतम तरीके से आपको सिखाया जाएगा। जहां कठिनाई की कोई यहाँ पर गुंजाइश ही नहीं रहेगी कि आपको कोई बात कठिन लग रही है, कोई विषय आपको समझ में नहीं आ रहा, या यहाँ पर आपको व्याकरण समझ में नहीं आ रही। कितने अच्छे तरीके से, कितनी सरलता, सरल भाषा से विद्यार्थी समझ सकता है, ये सब कुछ हम समझते हैं। तो हमारे हर एक स्टेप को आपको फॉलो करना है, क्योंकि यही करवाएगा दसवीं की बेहतरीन तैयारी। आप जहाँ पर भी आए हैं ना, जहाँ आप मुझे सुन रहे हैं, बहुत अच्छा सुन रहे हैं और बहुत अच्छी जगह आप हैं। कहीं मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मित्रों के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि जब तक पेपर में नहीं बैठ रहे हैं तब तक तो सारे मित्र हैं, हम उन्हें बता सकते हैं पढ़ाई कैसी करनी है। फिर आपको कैसी करनी है यह आपका तरीका होता है। तो शेयर कीजिए उनसे, क्योंकि मिलकर ही हम पढ़ाई करेंगे। ग्रुप में पढ़ाई करने में कुछ और ही मजा आता है। तो जहां किताबों के बारे में आपको बता दिया गया है, किताब के बारे में बताया, पाठों के बारे में बताया, तो सोचिए पाठों के अंदर की grammar, पाठों के अंदर का जो कहानी है, क्या उसका लेवल है, किस तरीके से समझाया जाएगा, ये आप सोच सक सोच नहीं सकते कि सोचना चाहते हैं। सोचिएगा कि जब इतना छोटा-छोटा अंश बताने में इतना अच्छा लगा तो पूरा पाठ पढ़ने में कितना मजा आएगा। पूरी grammar हम पढ़ेंगे बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ और इंतजार, इंतजार ये बनाए रखिए कि पाठ कब आने वाले हैं। जुड़ेंगे तो पता चलेगा। तो मिलते हैं इन्हीं पाठों के साथ आगे हम। Thank you so much.